Legal profession will become outdated if you don't reconsider existing structure of LLB courses. Delhi High Court to Bar Council of India. Hello guys, welcome to my channel in Kanooni Keeda. और यहाँ पर जैसे कि आप सबने यहाँ पर टॉपिक पढ़ ही लिया होगा कि क्या टॉपिक होने वाला है। डेट मीन्स यहाँ पर इस आर्टिकल के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो लाइव लॉ के द्वारा यहाँ पर इशू किया गया है। और यहाँ पर DELHI HIGH COURT ने बार काउंसिल ऑफ इंडिया को कोर्सेज को लेकर क्या कहा गया है, या फिर जो ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन 17 इस बार एग्जाम होगा तो किस कैंडिडेट्स को यहाँ पर प्रोहिबिट किया गया है, रिस्ट्रिक्ट किया गया है प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलने से, पूरा मैटर क्या है, वो हर एक चीज़ आपको इस video में डिटेल्स में बात करेंगे। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, इवन अगर लॉ स्टूडेंट्स देख रहे हैं या फिर कोई भी एडवोकेट इस video को देख रहे हैं, वो सभी के लिए ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो यहाँ पर सबसे पहले आप सभी को करना क्या है कि लाल बटन डेट में SUBSCRIBE कर लेना है चैनल को, और video अगर अच्छा लगेगा तो फिर यहाँ पर SHARE और साथ में video को SHARE और LIKE भी कर देना है। तो यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं ये जस्टिस प्रतिभा एम सिंह है, जिनके द्वारा यहाँ पर ये यहाँ पर, अ, टिप, किस मैटर में सुनवाई का, अ, हुआ है और क्या कहा गया है वो हम जानेंगे। तो यहाँ पर 11 जनवरी 2023 को DELHI HIGH COURT ने वेडनेसडे को, डेट मीन्स वेडनेसडे को कहा गया है बार काउंसिल ऑफ इंडिया को कि जो भी यहाँ पर, अ, कोर्सेस है, लॉ कोर्सेस है, उन्हें कंबाइन करना चाहिए अदर सब्जेक्ट के थ्रू और इंक्रीज़ करना चाहिए इनकी डाइवर्सिटी ऑफ नॉलेज को लीगल फील्ड में। ये बात कही गई है DELHI HIGH COURT के द्वारा बार काउंसिल ऑफ इंडिया को। और यहाँ पर कंसीडर करने को कहा गया कि जो भी कॉम्बिनेशन है, ताकि, अ, यहाँ पर कॉम्बिनेशन कोर्सेज जो है बायोलॉजी विथ लॉ, फिजिक्स और केमिस्ट्री विथ लॉ, वो करना चाहिए। This courses are not in there in India, यानी ये कोर्सेज जो है इंडिया में नहीं है। And how will you have people who will be well qualified to deal with challenging issues which courts are facing now, Justice Pratibha M Singh told advocate Pritpal Singh who was appearing for BCI. That means advocate Pritpal Singh जो है यहाँ पर अपीयर हुई थी BCI के बिहाफ में। और यहाँ पर कोर्ट के द्वारा कहा गया है कि जो कोर्सेस कॉम्बिनेशन कोर्सेस है लाइक बोलो बायोलॉजी विथ लॉ, फिजिक्स और केमिस्ट्री विथ लॉ, ये सब कोर्सेस इंडिया में नहीं है। और यहाँ पर जो क्वालिफाइड है, यहाँ पर जो चैलेंजिंग, अ, आ रहे कोर्ट में जो फेस हो रहे हैं, उसमें क्या होगा कि इन सभी को अगर कोर्स को कंबाइन किया जाए तो फिर जो, अ, जो भी इशू आते हैं कोर्ट में उसे सही तरीके से फेस करने को होगा और वहाँ पे काफ़ी हेल्प मिल पाएगा, ताकि उन लोगों को काफ़ी इस फील्ड में जो है नॉलेज होगा। तो ये बात कही गई है जस्टिस प्रतिभा एम सिंह के द्वा-, द्वारा। और साथ में यहाँ पर BCI के द्वारा पूछा गया है कि वो प्रेजेंट स्ट्रक्चर जो ऑफर कर रही है अभी थ्री इयर्स का कोर्सेज और फाइव इयर्स का एलएलबी प्रोग्राम, उसमें और भी यहाँ पर ऑफर किया जाए कॉम्बिनेशन प्रोग्राम कोर्सेज को लेकर, और ये लॉ कोर्सेज जो है अदर सब्जेक्ट इंक्लूड करे ताकि यहाँ पर जो लॉ फील्ड है, लीगल फील्ड है, उसमें डाइवर्सिटी, उसमें जो बैकग्राउंड है इसका वो डाइवर्स हो और भी पीपल इसमें इंगेज हो सके। ये बात यहाँ पर कोर्ट के द्वारा पूछा गया है BCI के द्वारा, BCI से। और कोर्ट ने यहाँ पर एक एग्जांपल लिया है कि अगर आप एक आईपी डिवीज़न में बैठे हैं तो आपको शायद एक लॉयर चाहिए जो एक इंजीनियर हो। You need a lawyer who is a physicist, you need a lawyer who as an economist. तो यहाँ पर क्या होगा, ये सब सारे प्रोफेशनल जो होंगे यहाँ पर इस कोर्सेज़ के अलावा थ्री इयर्स और फाइव इयर्स के कोर्सेज़ के अलावा इनका जो रोल होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और ये सब काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल भी हो जाएंगे। अगर प्रोफेशनल भी ये लीगल फील्ड आएगा, अगर ऐसा चीज़ इस फील्ड में लाया जाता है तो ये सब सारे बातें कही गई है कोर्ट के द्वारा। और कोर्ट कोर्ट ने कहा है कि जो एस्पेक्ट्स मैंने बताया है जो रिकंसीडर करना चाहिए और इसमें लीगल फील्ड में ये सब सारे लीगल प्रोफेशन में ये सब सारे को ऐड करना चाहिए, अदरवाइज़ ये क्या हो जाएगा, बिकम आउटडेटेड, ये आउटडेटेड कहलाएगा, ये इसमें कोई अपडेट ही नहीं हो रहा है। तो कई होता है क्या है कि अगर कोई भी सिस्टम को आप एक जैसा छोड़ दे रहे, वो चलता आ रहा है काफ़ी पुरानों सालों से बिना कोई अपडेट किए हुए, तो उसे ही आउटडेटेड कहा जाता है। तो ये कहा गया है कोर्ट के द्वारा। साथ में कोर्ट ने ये कंसिडर किया है कि अगर हमें कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहिए, अगर वो बिकम लॉयर बन जाते हैं, अगर कोई फिजिक्स ऑनर है, केमिस्ट्री ऑनर्स है, बायोटेक ऑनर्स है जो कि लॉयर हो, तो इन सारे डिग्रीज वाले जो भी कैंडिडेट्स है उनके द्वारा यहाँ पर काफ़ी इजी हो जाएगा यहाँ पर काम करना। साथ में कोर्ट ने ये कहा है कि जो लोग जो इंगेज हैं एमएससी डिग्री, बीएससी डिग्री, वो ऐसा नहीं है कि वो that means वो कहीं पे काम नहीं कर सकते। You can't say you can not work anywhere and you will pursue law full time. ये कोर्ट ने कहा है कि अगर कोई कोर्सेज कर रहा है कि जो बीएससी एमएससी डिग्री कर रहा है और वो उनके पास डिग्री कंप्लीट है तो वो कहीं काम नहीं कर सकते हैं और वो फुल टाइम लॉ कोर्स ही करे, ऐसा कोर्ट के द्वारा कहा गया है BCI को। और आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि आखिर ये सब कोर्ट जो कह रही है किस मैटर को लेकर कह रही है, क्या सिचुएशन था, क्या आखिर बात क्या है, वो पूरा क्या है, तो आपको इस video में कंप्लीट देखना है, पता चल जाएगा मैटर क्या है। तो मैटर ये है कि जो कोर्ट में है वो एक प्ली मूव किया गया था लॉ ग्रेजुएट स्टूडेंट के द्वारा, जो कि एक स्टडी कर रहा था यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में फ्रॉम 2014 टू 17 सेशन में, और साथ में इसके अलावा उन्होंने वर्क करना स्टार्ट कर दिया दिल्ली जल बोर्ड में as a senior assistant from October 2016 before completion of his graduation. That means यहाँ पर एक प्ली मूव किया गया ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के द्वारा जो 2014 टू 17 के सेशन में यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में लॉ ग्रेजुएट कर रहे थे और उन्हीं के द्वारा सेम टाइम में दिल्ली जल बोर्ड में सीनियर असिस्टेंट के पोस्ट पर वो जॉब करने लगे बिना अपना लॉ ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हुए। और ये इन्होंने जॉब स्टार्ट किया था अक्टूबर 2016 में। उन्हीं के द्वारा ये प्ली मूव किया गया है और सॉफ्ट किया गया है कि जो परमिशन है पिटिशनर को यहाँ परमिशन मिले ताकि वो AIBE examination 2023 में अपियर हो सके, जो कि एग्ज़ाम उसका हेल्ड होने वाला है 5 फरवरी 2023 को। और लास्ट डेट जो है एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने का वो 16 जनवरी है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके साथ में जो पिटिशनर है उनके द्वारा लॉ ग्रेजुएट के द्वारा हर एक एप्लीकेशन के साथ में डॉक्यूमेंट्स भी फाइल किया गया है जो बार काउंसिल ऑफ द्वारा, बार काउंसिल ऑफ दिल्ली के द्वारा उनके पास है। और साथ में उन्होंने बताया कि जो प्रोविजनल Enrollment नंबर है वो इशू नहीं किया गया है, जिसके कारण से वो एप्लीकेशन अप्लाई करने से अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं और अपियर नहीं हो पा रहे हैं AIBE examination में। और यहाँ पे पिटिशनर काउंसिल जो थे उनके द्वारा एक डिसीजन को लाया गया है जो गुजरात हाई कोर्ट का डिसीजन है और वो है Twinkle Rahul Mangnokar versus Union of India. इसमें क्या हुआ था कि एक पर्सन है जिसमें पर्सन है जो एक एम्प्लॉय था और उन्हें भी बार एग्जामिनेशन के लिए परमिटेड किया गया था गुजरात हाई कोर्ट के थ्रू। और यहाँ पर जो हाई कोर्ट ने वो उसमें टाइम दिया था वो पीरियड ऑफ सिक्स मंथ्स दिया था कि जब वो एग्ज़ाम क्लियर कर ले तो उनके ऊपर ये डिसाइड रहेगा कि सिक्स मंथ के अंतर्गत अगर वो चाहे तो वो कंटिन्यू कर सकते हैं अपना एम्प्लॉयमेंट या फिर प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर इस केस में क्या हुआ था कि यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जो पर्सन थे वो एम्प्लॉयड था और उन्हें भी परमिशन मिला था बार एग्ज़ाम देने को लेकर। तो यहाँ पर पिटिशनर काउंसिल के द्वारा ये साइटेशन लाया गया है और साथ में काउंसिल ने ये भी रेफर किया कि जो डिसीज़न है सुप्रीम कोर्ट का वो वेरियस डायरेक्शन को लेकर जो इशू किया गया था अपील में ट्विंकल राहुल मंगनोकर केस में, वो भी यहाँ पर उस गाइडलाइंस को, उस डायरेक्शन को रेफर किया गया है काउंसिल के द्वारा। और यहाँ पर सबमिट कहा गया है कि जो डायरेक्शन दिया, दिया गया था हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वो यहाँ पर पिटिशनर में, पिटिशनर को स्टॉप नहीं किया जाना चाहिए। The petitioner could not have been stopped from appearing in AIBE exam or even obtaining provisional registration as the question whether he was start to practice or not to continue remain in employment could be decided by him after qualifying the bar examination. यहाँ पर सीधा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये गाइडलाइंस है, डायरेक्शन दिया हुआ है कि जो भी यहाँ पर पिटिशनर है या फिर कोई भी पर्सन है वो किसी को भी स्टॉप नहीं करना है यहाँ पर अपियर होने में ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन में या फिर किसी भी तरह का सर्टिफिकेट इशू करने में। और साथ में ये प्रैक्टिस करे या फिर वो अपना एम्प्लॉयमेंट में बरकरार रहे, जॉब करे, ये हर एक पर्सन के ऊपर डिपेंड करेगा और वो अपने क्वालिफाई करने के बाद, एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद वो डिसाइड कर सकते हैं।
और यहाँ पर जो इस डायरेक्शन को जो गुजरात हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया था, इसमें क्लियरली ये शो कर रहा है कि जो पर्सन है वो एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत रहते हुए भी उन्होंने लॉ एग्जामिनेशन एलएलबी का एग्जामिनेशन पास किया और उसे किसी भी तरह का स्टॉप that means stop नहीं किया गया एग्ज़ाम देने से ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का on the ground of employment, on the ground of employment. अभी के टाइम में क्या हो रहा है कि ये केसेस जो है या फिर इस तरह का सिचुएशन काफ़ी देखने को मिल रहा है। तो ये जो video है आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो जा रहा है इस पर्पज़ से भी, और साथ में इस video को लास्ट तक जरूर देखिएगा कि आगे इस मैटर में हुआ क्या या फिर कोर्ट ने DELHI HIGH COURT के द्वारा क्या डायरेक्शन दिया गया इस पिटिशनर, इस पिटीशन में या फिर इस केस में, ठीक है। जस्टिस प्रतिभा सिंह के द्वारा, एम प्रतिभा सिंह के द्वारा यहाँ पर एक और चीज़ एडिट किया गया है कि जो यहाँ पर जो भी पर्सन क्वालिफाइड है लॉ क्वालि that means LLB अगर क्वालिफाइड कर पा रहे हैं तो उन्हें भी यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड किया गया है गुजरात हाई कोर्ट के द्वारा और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि उन्हें जो है आ, मिलना चाहिए, एग्ज़ाम देना चाहिए यहाँ पर। उसी तरीके से यहाँ पर पिटिशनर जो है एलएलबी एग्जामिनेशन को क्वालिफाइड किए हैं जबकि वह एक एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन में थे, जॉब कर रहे थे, और इसलिए उन्हें स्टॉप या फिर रिजेक्ट नहीं करना चाहिए ऑब्टेनिंग अ प्रोविजनल Enrollment. तो यहाँ पर उन्हें प्रोविजनल Enrollment मिलने से यहाँ पर रिजेक्ट नहीं किया जा सकता है। ये चीज़ सुप्रीम कोर्ट that means यहाँ पर हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया है। और साथ में जो bar council of India court ने यहाँ नोट किया है कि जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया का एक्ट या फिर जो रूल्स है उसके तहत में अगर कोई भी पर्सन एम्प्लॉयमेंट कर रहा है आफ्टर Enrollment, तो ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो Enrollment होने के बाद, पास करने के बाद वो अपना एम्प्लॉयमेंट जॉब कहीं भी कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पे क्या करना होगा, उनके जो Enrollment Certificate है वो सस्पेंशन पे डालना पड़ेगा। तो सस्पेंशन यहाँ पर करके कोई भी पर्सन इस एक्ट और रूल्स के तहत में कोई भी अदर वर्क कर सकता है। और साथ में BCI के थ्रू यहाँ पर कहा गया है कि जो BCI है, कोर्ट ने कहा है कि जो BCI है उसे इनकरेज करना चाहिए जो भी क्वालिफाइड कर पा रहे हैं लॉ एलएलबी का एग्जामिनेशन, और उन्हें यहाँ पर अपीयर होने के लिए बार एग्जामिनेशन में और प्रैक्टिस करने के लिए, या फिर वो प्रैक्टिस करे या फिर उसके बाद वो सस्पेंशन करे, ये उन्हें फ्लेक्सिबिलिटी मिलना चाहिए स्टूडेंट्स को जो भी कैंडिडेट्स है सारे। तो ये बात कही गई है कोर्ट के द्वारा। और साथ में यहाँ पर, यहाँ पर परमिशन देने को कहा गया है, that means accordingly while permitting the petitioner to appear in the examination the court directed him to appear before the Bar Council of Delhi Enrolment Committee tomorrow. यहाँ कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है कि जो पिटिशनर है उसे यहाँ पर अपीयर हो, अपीयर देना है एग्जामिनेशन में, और यहाँ पर bar council of Delhi enrolment committee है उसके सामने कल अपीयर होना है, ये डायरेक्शन दिया गया है इस पिटीशन में। और साथ में यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट है वेरीफाई, that means सारे डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाए पिटिशनर का, और प्रोविजनल Enrollment Certificate है उन्हें ग्रांट किया जाए थर्टीन जनवरी के अंतर्गत, यानी 13 जनवरी तक इन्हें इनका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके Enrollment Certificate जो है प्रोविजनल वो इन्हें इशू कर देना है, ताकि जो पिटिशनर है वो बाई 16 जनवरी वो इशू कर पाए, डेट मीन्स फाइल कर सके एप्लीकेशन, और अप, अपना जो अपियर हो एग्जामिनेशन में वो 5 जनवरी को 2023 को ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन में अपियर हो सके। तो ये बात कही गई है कोर्ट के द्वारा। और साथ में ये केसेस जो है आप सभी के लिए, एक लॉ स्टूडेंट्स के लिए, एक एडवोकेट्स के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, ताकि ये जो अपडेट है, काफ़ी सिचुएशन ऐसा है कि काफ़ी समय बार-बार देखने को मिलता है, तो आप इस चीज़ का साइटेशन लेकर आप भी यहाँ पर जो है बेनिफिट ले सकते हैं। इसके अलावा आपको ये अपडेट, ये अपडेट कैसा लगा ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अपना ओपिनियन दें ये केसेस के ऊपर। और video अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें, चैनल पे बने रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस video को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप देखते रहिए कानूनी। Thankyou so much for watching this video.